अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ साउथ इंडियन की फ़ेमस चटनी, नारियल की चटनी की रेसिपी जो बहुत टेस्टी बनती है और इसे इडली डोसा के साथ खाई जाती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। आधी कटोरी मैंने नारियल लिया हुआ था, फिर इसको एकदम अच्छे से छील लिया है और पतला लंबाई में कट कर लेना है। आधी मुट्ठी हरी धनिया, पाँच से सात हरी मिर्ची, अदरक, पाँच से सात लहसुन की कली। ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसके अंदर हरी धनिया, हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक को डालना है। हरी धनिया फ्रेश लेना है और इस तरीके से डंठल होनी चाहिए इसके अंदर, इससे टेस्ट और खुशबू बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ साथ हमें भुनी हुई मूंगफली और भुना हुआ चना लेना है। अगर आपके पास दाल है भुनी हुई तो आप वो भी डाल सकते हो। भुनी हुई मूंगफली डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ साथ हमें डालना है आधी चम्मच तिल। आप ये ज़रूर से डालिएगा। अब इसके अंदर हम नारियल डालेंगे जो हमने छील कर रखा था। इस तरीके से पतला लंबाई में कट कर लेना है। आधे चम्मच नमक डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही डालना है, दो टेबल स्पून के करीब। एक चम्मच भरकर दही डालेंगे। दही फ्रेश होनी चाहिए। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप इसकी जगह लेमू का जूस भी डाल सकते हो। अब इसे हमें दरदरा सा पीस लेना है। ये देखिए मैंने दरदरा सा पीस ली हूँ। अब इसके अंदर पानी डालकर एकदम अच्छे से चटनी बना लेनी है। ये देखिए मज़ेदार हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। अब इसे हमें निकाल लेना है और इसके अंदर हम देंगे एक बढ़िया सा तड़का। तड़का पैन में हम तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए इसके अंदर हम आधी चम्मच डालेंगे राई। इसी के साथ साथ सात से आठ करी पत्ता डालेंगे। अब ये तड़के को चटनी के ऊपर पोर कर देंगे। मज़ेदार हमारी साउथ इंडियन चटनी बनकर तैयार हो गई है। आप इसे इडली डोसा के साथ इंजॉय कीजिएगा और मुझे भी ज़रूर से बताना आपको कैसी लगी ये रेसिपी। अगर ये आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।